आइए rahim पे। rahim को समझते हैं कि rahim दास ने अपनी सतसई में मात्रिक पतन किया है या नहीं किया है। rahim सतसई का तेईसवां doha. rahim कह रहे हैं, अंजन दियो तो किरकिरो, सुरमा दियो न जाए, जिन अखियन सो हरि लखो, रहीमन बलि बलि जाए। पहला खंड देखिए, अंजन दियो तो किरकिरो। अब तो लिखा है वहां पे, लेकिन मात्रिक पतन हुआ है, तो के हिसाब से चौदह मात्रा होती है, ठीक है।
तो इसी के साथ बढ़ते हैं अपने दूसरे सवाल की ओर। आ, कहा जाता है कि जैसे उर्दू shayari में मातृपतन होता है, यानी कोई हर्फ गिराया जा सकता है, वैसा दोहे में नहीं हो सकता। तो आपका इस पे क्या टेक है?
ये बहुत बड़ा सवाल है और पिछले बीस साल से जब से मैं doha निगारी कर रहा हूँ या मैं दोहे पढ़ रहा हूँ, तो स्पेशली hindi खाली जगत नहीं, hindi जगत और उर्दू जगत दोनों में, दोनों इस बात को मानते हैं कि दोहे में मात्रिक पतन नहीं होना चाहिए। वो अलग बात है कि उर्दू वालों ने वैसे दोहे को नहीं बरता है, उन्होंने सरसी में भी दोहे को बरता है और ये सिलसिला पाकिस्तान से शुरू हुआ कि सरसी में वो दोहे कह रहे हैं, मात्राएं भी गिरा रहे हैं, लेकिन मानते हैं इस बात को जो विद्वान हैं उर्दू और hindi के, वो एक ही प्लेटफॉर्म पे हैं, वो कहते हैं कि मात्रिक पतन नहीं होना चाहिए, लिहाजा वज़न नहीं गिरा सकते दोहे के केस में। लेकिन ये निहायत ही अफसोस की बात है, अगर ये किसी भी सिन्फ में वज़न गिराने की जो गुंजाइश दी जाती है वो शायर की आसानी के लिए नहीं दी जाती है, बल्कि shayari के अंदर खूबसूरती पैदा करने के लिए, नग़मगी पैदा करने के लिए ये ये चीज़ दी जाती है। हमने इसके ऊपर बहुत पढ़ा, समझने की कोशिश की, क्योंकि मेरी समझ से बाहर थी ये बात कि अगर आप मात्रिक पतन नहीं करते हैं दोहे का, तो आप आहंग को नहीं बरत सकते, बिल्कुल भी कभी भी नहीं बरत सकते आहंग, और आप अच्छे दोहे नहीं कह सकते। और उसी का नतीजा है कि जो कोर्स बुक में दोहे पढ़ाए जाते हैं वो आज भी awadhi और ब्रज के दोहे पढ़ाए जाते हैं, hindi और उर्दू वाले अपने दोहों को कोर्स बुक में शामिल भी नहीं करवा पाए और उनके दोहों की कोई मान्यता नहीं है, क्योंकि जो रस था उसका, जो उसका आहंग था, वो ये रूल लगाने के बाद कि आप मात्रिक पतन नहीं कर सकते, सिर्फ जोंजड़ रह गया, उसमें कोई लज्जत नहीं है और कोई मज़ा नहीं है।
क्या बात है।
इसका अध्ययन करने के लिए हमने शुरुआत की हेमचंद सूरी से, बारहवीं सदी। हेमचंद सूरी बहुत बड़े विद्वान थे, प्राकृत के, संस्कृत के। उन्होंने एक किताब लिखी छंद अनुशासन। छंद अनुशासन संस्कृत में किताब लिखी गई है। तो वहाँ उन्होंने doha छंद का जिक्र किया और उन्होंने क्रम बताए कि किस छंद का क्या क्रम रहेगा। बहरहाल ये बारहवीं सदी की बात थी, तो इतना डिटेल में doha वहाँ नहीं है। उन्होंने एक ही ख़ानदान बताया, उन्होंने कहा वहाँ पे चौपाई, doha, सरसी, दोहरा, दोही, ये सारे आसपास के छंद हैं। उन्होंने एक ही छंद उसे बताया और मात्रिक पतन का कोई भी जिक्र नहीं है हेमचंद सूरी के यहाँ बारहवीं सदी में। अब आइए आप हेमचंद सूरी के बाद, ये तो आपका आदिकाल था, तो हेमचंद सूरी के बाद फिर ये सिलसिला आगे बढ़ते हुए हेमचंद सूरी आपके आदिकाल के थे, ये अपभ्रंश काल था और वो doha निगारी अपभ्रंश में ही करते थे हेमचंद सूरी। तो वो आता है भक्ति काल। अब हम ये समझते हैं कि क्या भक्ति काल के बहुत बड़े दोहाकार, जिनके दोहे हम पढ़ते हैं, जिनको पढ़ के हमने दोहे को समझा, क्या उन्होंने मात्रिक पतन किया है या नहीं किया है। ठीक है, तो शुरू करते हैं kabir से। तो हमने kabir का doha हम एनसीईआरटी में पढ़ा है और बहुत मशहूर doha है कि बुरा जो देखन में चला बुरा न मिले या कोई। बुरा जो, जो नहीं कह रहा, जो कहते तो चौदह मात्रा हो रही है। बुरा, अब अगर इसका जवाब ये पेश किया जाए कि भाई ब्रज में जो है तो नीचे मिसरे पे आ जाइए। बुरा जो देखन मैं चला बुरा न मिले कोई, जो दिल खोजा अपना मुझसे बुरा ना कोई।
क्या बात।
अब सवाल ये उठता है कि kabir सीधे कह सकते थे कि बुरा देखने में चला बुरा ना मिलिया कोई, देखन क्यों कहा, जो क्यों किया? वो इसलिए किया कि जो हमने आहंग की बात की थी कि बुरा देखने में चला बुरा ना मिलिया कोई, कोई लज्जत नहीं है इस मिसरे में, इसमें ठोकर दिए। वो जो ठोकर दी है वो बुरा जो देखन में चला बुरा ना मिलिया कोई। ये हुआ kabir का एक doha. मैं एक दो दोहे और कोट कर देता हूं। एक doha kabir ने कहा है, पिए का मार्ग सुगम है, तेरा चलन अनेड़, नाच न जाने बावरी, कहे आंगना टेढ़।
क्या बात।
अब ये पी का पहले वाले दोहे में पी इस्तेमाल किया है kabir ने, kabir की वोकैबुलरी में पी था, लेकिन यहां क्या है, पी ये, यहां मात्रिक पतन हो गया kabir के यहां इस दोहे में भी। अब आइए साहब, kabir के लिए कहा जाता है कि kabir पढ़े लिखे नहीं थे, हो सकता है चूक हो गई हो। rahim बहुत पढ़े लिखे थे और उनके काफ़ी बात के हैं rahim.
rahim की सतसई उसी शक्ल में छपी है जिस शक्ल में लिखी गई थी। ये जो मैंने kabir का doha कोट किया है, ये kabir ग्रंथावली से कोट किया है, जो श्याम सुंदर दास ने कंपाइल की है। सबसे ऑथेंटिक कलाम है kabir का। आइए rahim पे। rahim को समझते हैं कि rahim दास ने अपनी सतसई में मात्रिक पतन किया है या नहीं किया है। rahim सतसई का तेईसवां doha. rahim कह रहे हैं, अंजन दियो तो किरकिरो, सुरमा दियो न जाए, जिन अखियन सो हरि लखो, रहीमन बलि बलि जाए। पहला खंड देखिए, अंजन दियो तो किरकिरो। अब तो लिखा है वहां पे, लेकिन मात्रिक पतन हुआ है, तो के हिसाब से चौदह मात्रा होती है, ठीक है। दूसरा doha, ये rahim की सतसई का सत्तरवां doha है, सेवेंटी। जे सुलगे ते बुझ गए, बुझे ते सुलगे नाही। अब दो ते हैं, एक पहले खंड में विषम में, एक सम में। पहले खंड में वो कह रहे हैं जे सुलगे ते बुझ गए, बुझे ते सुलगे नाही। दूसरे खंड में जाके उन्होंने ते का मात्रिक पतन कर दिया kabir rahim ने सत्तरवें में। फिर अगला doha आता है अट्ठाईसवां सतसई का, करत निपुनई गुण बिना रहीमन निपुन हुजूर, मानहु टेरत बिटप चढ़ मोह समान को कूर। को का मात्रा पते, मात्रिक पतन हो गया, मोह समान को कूर, ठीक है। अब हम rahim से आगे बढ़ते हैं। अब आता है एक बहुत बड़ा नाम, और ये कहा जाता है कि ज़बान के एतबार से दोहे में इससे बड़ा कोई नाम नहीं है। अभी तो ये फ़िलॉसफी के हिसाब से kabir बहुत बड़े हैं, rahim नीति फ़िलॉसफी के हिसाब से बहुत बड़े doha निगार हैं, लेकिन ज़बान के हिसाब से जिसने फॉर्मल ब्रज का इस्तेमाल किया है और ज़बान के हिसाब से दोहों को बुलंदी तक पहुंचा दिया है, वो सबसे बड़ा नाम bihari लाल का है, ठीक है। मज़े की बात ये लगी कि जब मुझे मेहनत नहीं करनी पड़ी, जब मैंने bihari की सतसई उठाई तो पहले ही दोहे में मात्रिक पतन हो गया। bihari कहते हैं कि मेरी भव बाधा हरो राधा नागर सोई, जातन की झाई परे श्याम हरि दुत होई। अब यहाँ पे होई में मात्रिक पतन हो गया, पहले में, पहले ही इनका सतसई का पहला doha है। सतसई का उनतालीसवां doha, नीको लसत लिलार पर टीको जरत जराई, छब है बढ़ावत रब मनो सस्य मंडल में आई। यहाँ पे जो उसका पताका है वहाँ पे मात्रिक पतन हो गया। तीसरा doha है, doha नंबर 27, गोधन तू हरियो हियो हरियक लेह पुजाई, समझ परेगी शीस पर परत पसुन के पाई। hindi का लफ्ज़ है पाई, अब जो hindi में आ गया है फॉर्मल hindi में, पाई पैर के लिए कहा जा रहा है कि पशुओं के पैर के नीचे जब तुम्हारा सर आएगा जब तुम्हें पता चलेगा। पाई चौपाई, चार पैरों वाला छंद जिसके चारों पैर बराबर हैं, सोलह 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 सोलह, चार पाई जिसके चार पैर हैं। पाई में बड़ा ई होता है और इन्होंने मात्रिक पतन कर दिया, छोटे ई में इस्तेमाल कर लिया। अब बात तो अब बात ये रही कि हमने देखा हेमचंद सूरी को अपभ्रंश काल में, तो उन्होंने जिक्र नहीं किया कहीं मात्रिक पतन का। फिर हम भक्ति काल आए, हमने भक्ति काल के जितने भी बड़े doha निगार हो सकते थे हमने सबको देखा, तो हमें खूब मात्रिक पतन मिला और खूबसूरती से इस्तेमाल किया मात्रिक पतन का। तो अब हमारी दिलचस्पी और बढ़ी कि आखिर ये बात कहाँ से आई कि दोहे में मात्रिक पतन नहीं होना चाहिए। तो अब सबसे ज़्यादा जो दोहे का कायदा है, जो नियम है, वो सबसे ज़्यादा लिखे गए हैं रीति काल में, और वो काल बताया गया है कि सबसे ज़्यादा आपके लक्षण ग्रंथ लिखे गए जो दोहे का कायदा है। तो जितने भी उस ज़माने में keshav, मतिराम, ये सारे जितने बड़े-बड़े doha निगार थे, ये सब उस्ताद थे और इन्होंने लक्षण ग्रंथ सभी के आपको मिलेंगे, सबने लक्षण ग्रंथ लिखे। फिर हमने उनके लक्षण ग्रंथ पढ़ना शुरू किया। तो सबसे बड़ा नाम जिनके सबसे ऑथेंटिक लक्षण ग्रंथ है और hindi में जिन्हें पढ़ाया जाता है कोर्स बुक्स में, वो है keshav. तो keshav के लक्षण ग्रंथ पढ़े कि वो क्या कहते हैं, क्योंकि उसके बाद अगर हम रीति काल के बाद आए तो hindi में फिर बात करेंगे हम hindi, क्योंकि hindi में हमें doha मिला ही नहीं। अब hindi कोर्स बुक्स में जो पढ़ाया जाता है उसमें भी किसी hindi कवि के दोहे नहीं पढ़ाए जाते, उसमें आदिकाल, भक्तिकाल और रीतिकाल पढ़ाया जाता है। और कायदा, भक्तिकाल में कायदा नहीं था। जो दोहे के कायदे लिखे गए हैं, जो लक्षण ग्रंथ लिखे गए हैं, वो रीतिकाल में लिखे गए हैं। रीतिकाल बहुत अहम है एकेडमिक्स के हिसाब से। तो वहाँ का सबसे बड़ा नाम जिसके लक्षण ग्रंथ को पढ़ाया जाता है वो है keshav. Keshav के यहाँ हमने खोजने की कोशिश की कि मात्रिक पतन पे क्या कहा गया है।
दोहे, अच्छा वो लक्षण ग्रंथ बड़े इंटरेस्टिंग हैं। जो इन लोगों ने लक्षण ग्रंथ लिखे हैं वो दोहे में ही हिदायत दी है, दोहों में ही लिखे हुए हैं वो सारे, बड़े खूबसूरत लिखे। तो उसमें उन्होंने लिखा है कि दीर्घ, अच्छा दीर्घ क्या है, दीर्घ कह रहे हैं, दीर्घ कह रहे हैं ये गुरु को, जिसको हम टू कहते हैं, लघु जिसे हम वन कहते हैं। तो इन्होंने वो रूल बताया कि मात्रिक पतन कहाँ करना चाहिए। तो उन्होंने कहा कि दीर्घ हु लघु के पढ़े, दीर्घ को लघु की तरह पढ़ो, दीर्घ हु लघु के पढ़े, सुख हो मुख जय ठोर, मुख को सुख हो, सुविधा हो, सो लघु कर लेख ये केरा कवि सिर मोर। अब इसमें keshav क्या कह रहे हैं कि हे कवि शिरोमणि, जहां गुरु को लघु करके पढ़ने में मुख को सुविधा होती है, वहां उसे भी लघु ही समझा जाना चाहिए। इनके keshav के यहाँ ही, अच्छा एक और बहुत इंटरेस्टिंग बात कि keshav दोहों में ही हिदायत दे रहे हैं और बता रहे हैं, जितना जो इनका लक्षण ग्रंथ है मैं उसका नाम बता देता हूँ आपको। ये मैंने लिया कवि प्रिया से कोट किया है, तो कवि प्रिया में ये है पेज नंबर 26 पे। अब देखिए कि जब वो हिदायत दे रहे हैं एक दोहे में, अब आप वो देखिए कि वहां वो खुद मात्रिक पतन करके दिखा देते हैं। keshav, संयोगी के आदि युग, संयोगी के आदि युत, बिंदु जो दीर्घ होए, बिंदु जो दीर्घ होए। अब यहां पे उन्होंने जो पे जो कर दिया, सोई गुरु लघु और सब कहे सियाने लोए। तो पहले मिसरे में इन्होंने मात्रिक पतन किया है। अब एक अगर आप hindi का इतिहास पढ़ना चाहते हैं या बहुत अहमियत है दो तीन लोगों की, अगर आप hindi ज़बान का इतिहास, हिंदुस्तानी ज़बान, hindi तो नई ज़बान है, हिंदुस्तानी ज़बानों को पढ़ना चाहते हैं या उन कवियों के बारे में उनकी जीवनियाँ शॉर्ट में और उन किस सन में पैदा हुए, क्या उनकी कर्म भूमि थी, क्या जन्मभूमि थी, तो बहुत शॉर्ट शॉर्ट में प्रिसाइजली आदिकाल से तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन भक्ति काल से लेके और आधुनिक काल तक कुछ लोगों ने बहुत अच्छा काम किया, जिसमें शिव सिंह सेगर हैं और एक नाम और अहम है मिश्र बंधु विनोद, मिश्र बंधु विनोद। तो इन लोगों ने क्या किया है कि इन्होंने कंपाइल की हैं कुछ बुक्स जिसमें भक्ति काल से लेके आधुनिक काल तक जितने भी कवि हुए हैं उनकी शॉर्ट जीवनियाँ लिख दी हैं उसके अंदर, और ठीक है। तो उसी में बहुत अहमियत है इस किताब की, मिश्र बंधु विनोद की। तो जब मैं उनका परिचय लिख रहा था तो मिश्र बंधु ने परिचय में बहुत एक मज़ेदार बात लिखी। उन्होंने लिखा कि एक बार बंकिम चंद्र चटर्जी का जब उपन्यास आया, शाया हुआ, तो उसके ऊपर कई, और उन्होंने बड़ी सख्त ज़बान का इस्तेमाल किया कि पगड़धारी संस्कृत के पंडितों ने हमला कर दिया, और उन्होंने उसके अंदर एक शब्द इस्तेमाल किया था, सौजन्यता। तो उन्होंने कहा कि नहीं, सौजन्य होना चाहिए, सौजन्यता कैसे इस्तेमाल कर लिया। तो उन्होंने उस बात को ख़त्म करने के लिए, लड़ाई ख़त्म करने के लिए उन्होंने कहा कि भाई आप जब कोई उपन्यास लिखें तो आप सौजन्य लिख लीजिएगा, और मुझे उम्मीद है कि आपको ज़्यादा पढ़ा जाएगा, मुझसे भी ज़्यादा। तो इस तरह उन्होंने वहाँ एक बहस ख़त्म कर दी। लेकिन वो बहुत अहम है जहाँ मिश्र बंधु, वो जो उन्होंने अपनी किताब का भूमिका लिखी है, जो उसके अंत में लिखा, उन्होंने कहा कि किसी भी ज़बान की व्याकरण, अब मैं उसी बात पे कह रहा हूँ जो मात्रिक पतन की बात है, और ये बहुत गंभीर बात है कि इतना खूबसूरत छंद जो हिंदुस्तानी छंद है, जिसका जन्म हिंदुस्तान में हुआ है और जिसकी उम्र हज़ारों साल है, जिसने कितनी सदियों का सफ़र तय कर लिया, कितनी ज़बानें उसके सामने मर गईं। आप सफ़र देखिए कि अपभ्रंश अपभ्रंश आज कहाँ बोली जाती है, और वहाँ से अपभ्रंश काल को गोल्डन पीरियड ऑफ doha कहा जाता था, और उस ज़माने में दोहे का राज था। वहाँ से लेके आज hindi में आके आप इतने कठोर नियम बना रहे हैं जो रसहीन कर देते हैं दोहे को, और आप जब उसमें कामयाब नहीं हैं, और जब ये वाज़ेह हो चुका है कि लक्षण ग्रंथों में भी मात्रिक पतन है और सारे हमारे बड़े doha निगारों ने मात्रिक पतन किया है, तो ये कौन से लक्षण ग्रंथ लिखे गए हैं hindi में जो दोहे को इतना निर्बल बना रहे हैं। अब उन्होंने उसके अंत में एक बात कही मिश्र बंधु विनोद ने, उन्होंने कहा कि कोई ऐसा व्याकरण जो उस जमाने के बड़े बड़े कवियों, लेखकों की रचनाएं उसकी तुलना में अशुद्ध हो जाएं तो उसको तुरंत भंग कर देना चाहिए, क्योंकि उस व्याकरण से बड़ा शत्रु साहित्य का कोई हो ही नहीं सकता।
साहब, <clears throat> आपने तो आपकी इस गुफ्तगू से ऐसा मालूम होता है कि असल में जब हमने doha कहना शुरू किया तो ज़ाहिर है कि हम दोहे के पंडित तो थे नहीं। तो एक बार यह हुआ कि हमने एक आध doha फेसबुक के ऊपर भी पोस्ट कर दिया। तो फेसबुक पर पोस्ट करने का नतीजा यह हुआ कि कुछ hindi के पंडितों ने हमको आ घेरा और कहा कि साहब आप मात्रिक पतन जायज़ नहीं है, लिहाजा ये doha आपका doha है नहीं और आप चूँकि उर्दू वाले हैं तो आप लोग इसको जायज़ करके ख़राब कर रहे हैं। लेकिन अब अगर कोई हमसे ये बात कहता है तो आपने हमको बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमको जवाज़ अता कर दिया और अब जिसके ऊपर हम किसी से भी ये बात कह सकते हैं कि दोहों में असातिज़ा ने भी मात्रिक पतन किया है और ये अगर हुस्न के लिए किया जा रहा है तो जायज़ है, अगर इज्ज़ बयान के लिए किया जा रहा है तो नाजायज़ है।
आ, बिल्कुल सही कहा। हमें लगता है कि ये सवाल का जवाब सुनने के बाद हम सबको ये समझ में आ चुका है कि मात्रिक पस मात्रिक पतन ना सिर्फ दोहों की में होता है बल्कि दोहे की खूबसूरती भी बढ़ाता है।